हिंदी सिनिमा के शुरुवाती सालों की एक बेहद शांदार और बोल्ड आक्ट्रिस 1930 के दशक में शुरू हुआ लीला चितनिस का करियर 80 के दशक के आखरी सालों तक चला बेहद खुबसूरत लीला चितनिस ने फिल्मों में अभिनेतरी के तौर पर तो सफलता हासिल की ही थी लेकिन मा के किरदारों में इन्होंने बॉलिवुड में अपना एक ऐसा मुकाम बनाया जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकेगा लीला चितनिस का जन 9 सिप्टेंबर 1909 में करनाटक में हुआ इनके पिता अंग्रेजी के नामी प्रोफेसर थे यूं तो इनके पिता ब्रामन थे लेकिन जाती प्रथा के वो इतने खिलाफ थे कि उन्होंने बाद में ब्रह्म समाज की सदस्यता लेली पड़े लिखे परिवार में पैदा होने के चलते लीला को भी पढ़ने लिखने का मौका मिला जबकि उस दौर में लड़कियों को बहुत ज़्यादा पढ़ाया नहीं जाता था लीला ने ग्राजुएशन की थी शुरुवात में लीला का पूरा नाम था लीला नागरकर लीला जब 16 साल की हुई तो डौक्टर गजानन यश्वंत चिटनिस से उनकी शादी करा दी गई उनके पती उम्र में उनसे काफी ज्यादा बड़े थे उनसे लीला चिटनिस को चार बेटे हुए कुछ समय तक लीला अपने पती के साथ ब्रिटन में भी रही थी वहीं से इन्होंने और इनके पती ने भारत की आजादी की लड़ाई में भी काम किया था ब्रिटन में एक दफा इनके पती ने आजादी की लड़ाई लड़ने की वजह से अंग्रेजों के निशाने पर आये मनबेंदर रॉय को अपने घर में शरण दी थी किसी तरह ये बात पुलिस को मालूम चल गई हाला कि पुलिस जब तक इनके घर पहुंचती तब मनबेंदर रॉय वहां से जा चुके थे पुलिस ने लीला चितनिस के पती को हिरासत में ले लिया था हाला कि बाद में पुलिस को उन्हें छोड़ना पड़ा लेकिन लीला और उनके पती पर गिरफतारी की तलवार उसके बाद भी काफी दिनों तक लटकती रही स्थिति जब सामानने हो गई तो लीला चितनिस और उनके पती भारत भापस लोट आए और बौंबे शहर में रहने लगे हालाकि फिर इनके पती से इनकी खटपट होने लगी और दोनों के रिष्टे बिगड़ने लगे आखिरकार लीला चितनिस और उनके पती ने अलग होने का फैसला किया और फिर दोनों ने तलाक ले लिया लीला के चारों बेटों की जिम्मेदारी का बोज उनहीं पर आ गया बेटों की परवरिश के लिए लीला ने टीचर की नौकरी करनी शुरू कर दी एक्स्ट्रा कमाई के लिए लीला ने नात्यव मनवंतर नाम का एक थियेटर ग्रूप जोइन कर लिया जो की आम तोर पर मराठी भाषा में नातक किया करते थे ये वो दौर था जब महिलाओं को फिल्मों में काम करना और नाटकों में काम करना बहुत ही बुरा समझा जाता था ये वो दौर भी था जब भारत में फिल्म इंडस्ट्री की शुरूरात हो रही थी लीला स्टेज पर काम करने लगी और इनका नातक उसना नवरा और उद्याचा संसार को बेहत पसंद किया गया उसके बाद एक्स्ट्रा कमाई के लिए ये फिल्मों में एक्स्ट्रा रोल्स करने लगी साथ ही इन्होंने स्टंट फिल्मों में भी काम किया वैसे तो इनकी पहली फिल्म थी सन 1935 में रिलीज हुई श्री सत्तिनारायन उसके बाद इन्होंने धुआदार, छाया, वहां और इंसाफ की कुछ और फिल्मों में भी काम किया लेकिन लोगों के नजरों में ये चड़ी सन 1937 में रिलीज हुई फिल्म जेंटिल्मन दाकु से इस फिल्म की कहानी के मताबिक एक लड़की आदमी के कपड़े पहन कर दुनिया के सामने आ जाती है इस फिल्म के लिए लीला चितनिस को काफी सरहाया भी गया तो समाज के एक धड़े द्वारा इनकी काफी आलोचना भी हुई साल 1949 में रिलीज हुई फिल्म कंगन भारत की पहली सिल्वर जुबली फिल्म थी इस फिल्म में लीला महान अभीनेता अशोक कुमार के आपोजिट नजर आई थी इस फिल्म से ही लीला चितनिस को बॉम्बी टॉकिस की पॉर्मिनेंट आक्टरस बनने का मौका मिला और उन्होंने उस जमाने की एक और खूपसूरत अभीनेतरी देविका रानी की जगह ली फिर तो अशोक कुमार के साथ इनकी जोड़ी कुछ ऐसी जमी कि इन दोनोंने कई फिल्मों में साथ साथ काम किया आजाद, बंदन और जूला ये वो फिल्मे थी जिसमें अशोक कुमार और लीला चितनिस की जोड़ी को लोगोंने खूप पसंद किया और ये फिल्मे भी सूपर हिट रही थी लीला चितनिस धीरे धीरे फिल्म इंडास्ट्री पर अपने एक छत्र राज को बढ़ने लगी हाला कि सन 1940 के दशक की शुरुवात के बाद इन्हें बतार हिरोईन फिल्मों में लेना डिरेक्टर्स के लिए काफी मुश्किल होने लगा था क्योंकि इनके उम्र अब इनके चेहरे पर साफ नजर आने लगी थी आखिरकार 1948 से इन्होंने फिल्मों में मां के किरदार निभाना शुरू कर दिये दिलिप कुमार की फिल्म शहीद में इन्होंने पहली दफा मां का किरदार निभाया था मां के रूप में भी लीला चितनिस को बेहत पसंद किया गया बस फिर क्या था उसके बाद तो ये फिल्मों में पर्मनेंट मां के किरदारों में ही नजर आने लगी राज कपूर की फिल्म आवारा में भी इन्होंने उनकी मां का किरदार बड़ी खुपसूर्ती के साथ निभाया था फिल्म गाइड में ये देवानन की मां की किरदार में नजर आई थी इनका वो किरदार भी यादगार बन गया अपने 50 साल लंबे करियर में लीला चितनिस ने साड़े 300 से भी ज्यादा फिल्मों में काम किया इनकी प्रमुक फिल्म में थी मां, आज की बात, नया दौर, साधना, फिर सुभा होगी, धूल का फूल, हम हिंदुस्तानी, गंगा जमना, फरार, दुलहन एक रात की, औरत, नई उम्र की नई फसल, फूल और पत्थर, इंतकाम, शेहनाई, असली नकली, मनमोजी, जोहर मह पहमूद इन गुवा, इंतकाम, और मन की आखे, असी के दशक की शुरुवात में, इन्होंने फिल्मों से खुद को दूर करना शुरू कर दिया था, 1980 में इनकी फिल्म आई थी, बिन मा के बच्चे, उसके बाद से ही, इन्होंने फिल्मों में काम करना बंद कर दिया, हाला कि साथ साल बाद यानी सन 1987 में लीला चितनिस नजर आई थी फिल्म दिल तुझको दिया में इस फिल्म में ये मिसिस सिनहा बनी थी जो फिल्म के हीरो कुमार गौरो की दादी थी यही फिल्म लीला चितनिस के करियर की भी आखरी फिल्म थी इसके बाद लीला चितनिस ने फिल्मों को पूरी तरह से अलविदा कह दिया और अपने बड़े बेटे मानवेंद्र के साथ अमेरिका के देनबरी शहर में रहने चली गई वहीं पर 14 जुलाई साल 2003 को लीला चितनिस ने इस दुनिया को भी अलविदा कह दिया ये भी एक इतफाक ही है कि फिल्म बंधन में इनके साथ ही कलाकार रहे सुरेश जो की अपने दौर के एक मशूर बाल कलाकार थे उनकी मौद भी 14 जुलाई के दिन ही हुई थी हाला कि सुरेश की मौद इनसे काफी पहले यानि सन 1989 में हो चुकी थी लेकिन बंधन फिल्म की शूटिंग के दौरान इन दोनों को इस बात का अंदाजा जरा भी नहीं होगा कि दोनों एक ही तारीक को दुनिया छोड़ कर जाएंगे बस साल अलग-अलग होंगे लीला चितनिस से जुड़ी एक खास बात और है और वो ये कि ये पहली भारती अभिनेत्री थी जो लक साबुन के विज्यापन में नजर आई थी इनसे पहले भारत में भी लक साबुन के विज्यापनों में विदेशी मॉडल्स नजर आते थे लेकिन लीला चितनिस ने अपने खुपसूरती के दम पर लक्साबुन के विज्यापन में खुद को फीचर कराया उस दौर में लक्साबुन के विज्यापनों पर इनकी तस्वीरें छपती थी और उन तस्वीरों पर कई लाइने लिखी होती थी जैसे औरते लीला चितनिस से जलती हैं क्योंकि वो लग साबुन इस्तुमाल करती है एक दूसरे विज्यापन पर लिखा था हमें बताओ लीला चितनिस तुम्हारी खुपसूर्ती का राज क्या है वहीं एक विज्ञापन पर लिखा था लवली लीला चितनिस की तरफ से एक ब्यूटी टिप एक अन्य विज्ञापन पर लिखा था आपकी स्किन फ्रेश और स्मूध हो जाएगी लीला चितनिस ने डिरेक्शन में भी हात अपनाया था इन्होंने एक फिल्म लिखी थी, जिसका नाम था आज की बात लीला ने खुद ही इस फिल्म को प्रडूस किया और इस फिल्म का डिरेक्शन भी इन्होंने खुद ही किया था इस फिल्म में लीड रोल में अजीत खान थे वही अजीत खान जो आगे चलकर बॉलिवुड के एक बेहत क्लासिक विलन साबित हुए इन्होंने कुछ और फिल्में भी प्रड्यूस की थी हाला कि डिरेक्शन और फिल्म प्रोडक्शन में इन्हें कुछ खास सफलता हासल नहीं हो पाई लीला चितनिस को इस दुनिया से गए हुए सालों गुजर चुके है